हमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकोन को जरूर दबाएं ताकि हमारी नहीं आने वाली वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें सब सुख लहे तुम्हारी सरना तुम रक्षक का हुको डरना अथात जो भी आपकी शरन में आते हैं उस सभी को आनन्द प्राप्त होता है और जब आप रक्षक है तो फिर किसी का डर नहीं रहता हिंदू धर्म के सबसे जागरत और सर्वशक्ति शाली देवताओं में एक मात हनुमान जी की कृपा जिस पर परसना शुरू होती है उसका कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता दस दिशाओं और चारो युग में उनका प्रताब है जो कोई भी व्यक्ति उनसे जुड़ा समझो उसका संकट कटा प्रते दिन हनुमान चालीसा पढ़ना चाहिए हनुमान जी इस कल्यूग में सबसे ज्यादा जागरत और साक्षात है कल्यूग में हनुमान जी की भक्ति ही लोगों को दुख और संकट से बचाने में सक्षम है बहुत से लोग किसी बाबा गुरू जोतेश और तांत्रिकों के चकर में भटकते रहते हैं क्यूंकि वे हनुमान जी की भ तक जरूर देखिएगा भूद पिशाच भूद पिशाच निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुनावे अर्थात जहां महावीर हनुमान जी का नाम सुनाया जाता है वहां भूद पिशाच पास भी नहीं भटक सकते जिसे किसी अंजान शक्ति या भूट पिशाच आदी से डर लगता है वे हनुमान जी का बस नाम ही जबते रहेंगे तो भय मुक्त हो जाएंगे भूट पिशाच जैसी उपरी बाधाओ से परेशान व्यक्ति को बेजरंग बान का पाट करना चाहिए और नित्य या मंगलवार और शनिवार को हनुमान मंदिर में जाकर हनुमान जी को अगरवती लगाना चाहिए फैक्टरी या व्यवसाइ स्थान आदी पर भूद प्रेतों का साया ना पड़े इसके लिए अपने अपने प्रतिष्ठानों के उपर हनुमान द्वज यानि जंडा लगाना चाहिए यह द्वज लाल कलर का हो बुरी आत्माओं का प्रवेश घर में ना हो इसके लिए सिंदूर से राम राम लिख कर साथ बिंदू लगा दे जिससे आपका घर सुरक्षित रहेगा मकान के आसपास शमशान हो या कोई खंडर भवन हो तो ऐसे में मकान के उपर हनमत ध्वज की स्थापना कर देनी चाहिए यदि आप अंधेरे भूत प्रेत से डरते हैं या किसी भी प्रकार का भय है तो आप हनमनते नमहां का रात को सोने से पुर्व हाथ पैर और नाक कान धोकर पुर्वा भी मुख होकर 108 बार जब करके सो जाएं कुछी दिनों में धीरे धीरे आप में निर्विक्ता का संचार होने लगेगा शनी और ग्रव बादा जिसे लगता है कि उसको शनी या अन्या किसी ग्रव की बादा है साड़े साती अधाईया या राहू की महादशा चल रही है तो घबराने की जरुवत नहीं है हनुमान जी की जिस पर कुर्पा होती है उसका शनी और यमराज बाल भी बाका नहीं कर सकते आप प्रतिम अंगलवार हनुमान मंद जी को आटे के दिपक लगाएं रोग और शोग नासे रोग हरे सब पीरा जपत निरंतर हनुमत बीरा अर्थात वीर हनुमान जी आपका निरंतर जब करने से सब रोग चले जाते हैं और सब पीड़ा मिट जाती है यदि आपको शरीर में पीड़ा है या आप किसी रोग से ग्रस्त हैं तो आप हनुमन बाहुक का पाट करें हनुमन बाहुक गोस्वामी तुलसी दास द्वारा रचित स्तोत्र है जन्शूती के अनुर्सार एक बार जब कल्यूग के प्रकोप से उनकी भुजा में अत्यानतर पीड़ा हुई तो उसके निवारन के लिए तुलसी दा प्रति दिन उस जल को पी कर दूसरे दिन दूसरा जल रखे हनुमान जी की कुरूपा से शरीर की समस्त पीड़ाओं उसे आपको मुक्ति मिल जाएगी कोड कचरी जेल बंधन से मुक्ति हनुमान जी बंधी छोड़ बाबा हैं उनके इलावा कोई अन्या बंधी छोड़ नह जाता है यदि किसी व्यक्ति को अपने कुकर्मों के कारण कारागार यानी जेल हो गई है तो उसे संकल्प लेकर शमा प्रातना करना चाहिए और आगे से कभी किसी भी प्रकार के कुकर्म नहीं करने का वचन देते हुए हनुमान 40 अका 108 बार पाट करे हनुमान जी के कुरुप अलवार एवशनीवार को हनुमान मंदिर में जाकर गुड़ और चना अर्पित करे और घर में सुबर शाम हनुमान 40 का पाट करे पाट करने के पहले और बाद में आधे घंटे तक किसी से बात न करे जब 21 दिन पूरे हो जाए तो हनुमान जी को चोला चड़ाए हनुमान ज जाते हैं कुछ लोगों को सपस्ट बोलने की आदत होती है जिसके कारण उनके गुप्त शत्रू भी होते हैं यह भी हो सकता है कि आप सभी तरह से अच्छे हैं फिर भी आपकी तरक्की से लोग जलते हो और आपके विरुद्ध शडियंत्र रच्टे हो ऐसे समय में यदी आ अनुष्ठान पूर्वक 21 दिन तक करना चाहिए और हमेशा सच्चाई के मार्क पर चलने का समकल्प लेना चाहिए क्योंकि हनुमान जी सिर्फ सच्चे और पवित्र लोगों का ही साथ देते हैं 21 दिन में तुरंत फल मिलता है मंगल दोश बहुत से लोग मंगल दोश के भई से ग्रसित हैं शादी के लिए मंगल को जिन स्थानों पर देखा जाता है वे एक चार साथ आठ और बारा भाव है जोतिशियों की अनुसार इनमें से केवल आठवा और बारावा भाव सामान्य तौर पर खराब माना जाता है सामान्य तौर का अर्थ है कि विशेश परिस्तितियों में इन स्थानों पर बैठा मंगल भी अच्छे परिनाम दे सकता है ऐसा माना जाता है कि 28 वर्ष की उम्र के बाद यहां दोश समाप्त होना शुरू हो जाता है मंगल वार के दिन वरत रख कर सिंदूर से हनुमान जी की पूजा करने एवा हनुमान चालिसा का पाट करने से मंगल दोश शांत होता है इसके अलावा लाल वस्तर में मसूर डाल, रक्त चंदन, रक्त पुश्प, मिश्थान, एवद द्रव्य लपेट कर नदी में प्रभाहित करने से मंगल का अमंगल दूर होता है घटना दुर घटना से बचना घटना दुर घटना को राहु, खेतू और शनी अंजाम देते हैं जैसे अचानक आग लग जाना, आपकी गाड़ी का एक्सेडन्ट हो जाता है या किसी मुसीबत का अचानक आ जाना हनुमान जी आपको सभी तरह की घटना और दुर घटना से बचा लेते हैं इसके लिए आप सदा उनकी शरन में रहकर प्रते दिन हनुमान चालीसा पढ़ते रहें कभी-कभी सुन्दर कांड को भी पढ़े और बजरंग बान को भी इसके अलावा साबर मंत्रों का भी ज्यान प्राप्त कर ले कर्स से मुक्ति यदि किसी कारण वर्ष आप कर्स में डूब गए है या कर्स से परेशान है तो हनुमान भक्ती से कर्स से चुटकारा पा सकते हैं कर्स से मुक्त होना आसान नहीं लेकिन कठिन भी नहीं हनुमान जी की कुर्पा हुई तो तुरंद ही इससे मुक्त हो जाएंगे मंगलवार का दिन हनुमान जी का माना जाता है यहाद दिन कर्ज से मुक्ती के लिए सबसे उत्तम है यदि किसी से कर्ज लिया है तो उसे मंगलवार के दिन चुकाने के बारे में सोचे बुध्वार और रवीवार को कभी केसी को उधार न दे. मंगलवार को हनुमान 40 का पार्ट करके हनुमान मंदिर में नारिळल रखना अच्छा माना जाता है। अगर आप बे रोजगार है या आपका व्यापार नहीं चल रहा है तो आप मंदिर में मंगलवार के दिन सुन्दर कांड का पाट करें, प्रति दिन हनुमान चालिसा का पाट करें और प्रती मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर जाएं, हो सके तो पांच शनीवार को हनुमान जी को चोला चड़ाएं यदि यह संभव नहीं हो तो पाँच बार कभी भी किसी भी शनीवार को चुला चड़ाए आप अपने संस्थान में एक लाल कपड़े से नारियल को नाडे से बांद कर एक और लटका दे दूसरा यदि आप नौकरी पाना चाते हैं तो नौकरी के लिए इंटर्व्यू देने जाए तो जेब में लाल रुमाल या कोई लाल कपड़ा रखे संभव हो तो शर्ट भी लाल पहने आप जितना अधिक लाल रंग का प्रयोग कर सकते हैं करे लेकिन यह याद रखे कि लाल रंग बढ़किला ना लगे सौम्य लगे तनाव या चिंता बहुत से लोगों को अनावश्यक भई और चिंता सताती रहती है जिसके कारण वे तनाव में रहने लगते हैं तनाव में रहने की आदत भी हो जाती है जिसके चलते व्यक्ति कहीं तरह के रोग से भी गिर सकता है ऐसे व्यक्ति को मन ही मन हनुमान जी के मंत्र ओम हनुमते नमह या ओम हनुमते नमह का जब करते रहना चाहिए रात में सोते समय उसके 108 बार इस मंत्र का जब करके सो जाना चाहिए और सुबह उठकर नित्य करम से निपटने के बाद एक आसन पर बैट कर इस मंतर का जब करना चाहिए दीरे दीरे भय, चिंता, तनाव और आशंका मिटने लगेंगे दोस्तों तो अब आपको मालुम पढ़ ही गया होगा कि अगर सचे दिल से हनुमान जी की भक्ती करें तो दुनिया की कोई भी बुरी बाधा से बचा जा सकता है जै श्रीरान, जै हनुमान पर स्लोटेंगे, थैंक यू बरी मच, जै श्रीराम